sarson ka saag बनाते हैं बहुत आसान तरीक़ों से। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने दो डंठल सरसों का साग लिया है, इसे हम लोग चून बीछ कर काट लेंगे। बहुत महीन मैंने नहीं चॉप किया है क्योंकि मैं प्रेशर कुकर में बना रही हूँ। अगर आप कढ़ाई या हांडी में बना रहे हैं तो थोड़ा सा महीन चॉप कर लीजिएगा। थोड़ा सा यहाँ पे मैंने मूली का पत्ता भी लिया है, उसे भी काट लेंगे। उसके बाद तीन से चार पानी में धो लें। धोना बहुत ज़रूरी है और ताकि उसमें का मिट्टी जो है सो सारा निकल जाए। अच्छे से धोने के बाद कुकर में डालेंगे। सारा जो साग हम लोगों ने काट लिया था वो सबको हम लोग कुकर में डाल देंगे। थोड़ा सा स्वादानुसार नमक और थोड़ा सा पानी इसमें डालेंगे नीचे ताकि वो कुकर में वो पक जाए। ऐसे तो साग में पानी बहुत छोड़ता है, लेकिन थोड़ा सा पानी ज़रूर डालें। उसके बाद कुकर सेट करके तीन सीटी आने तक पका लेंगे। तीन सीटी आने के बाद हम लोग कुकर को ठंडा होने देंगे। उसके बाद निकाल के देखेंगे। ये देखिए, आप चाहे तो दलघोटना की मदद से भी इसे अथी चूल्हे पर चढ़ा के आप इसे अथी कर सकते हैं, मिला सकते हैं। लेकिन मैं बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करना चाहती, इसलिए मैं इसे पीस लूँगी सिलबट्टे पर। अच्छे से जब ये पिसा जाएगा तो इसमें कुछ मसाला ऐड करूँगी। सात से आठ लहसुन की कली को बारीक काट कर, सात से आठ हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा क्रश करके, थोड़ा सा नमक का पानी निकल गया था तो थोड़ा सा नमक भी डालूँगी। कड़ू तेल तीन से चार चम्मच अब इसे डालकर हम लोग इसे मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स कर ले। ये सरसों का साग रेडी हो गया। आप अपने मनपसंद डिश के साथ इसे सर्व करें। खाने में बहुत स्वादिष्ट लगता है, बनाना बहुत आसान है। इस विधि से एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए, आप लोगों को recipe ज़रूर अच्छी लगेगी। Thanks for watching.